साल था 2008। युवा खिलाड़ियों को नई पहचान दिलाने के लिए एक नई लीग की शुरुआत हुई। इस लीग का नाम रखा गया इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि ipl. लीग नई थी, खिलाड़ी कई थे। फैसला हुआ ipl ऑक्शन कराने का। 2008 में सभी टीमें मैदान से पहले ऑक्शन में ही भिड़ गईं। वजह था एक ऐसा खिलाड़ी जिसने नई नई कप्तानी संभाली और अपनी टीम को T20 का बादशाह बना दिया। एक ऐसा खिलाड़ी जिसने सबसे कम मैचों में आईसीसी रैंकिंग्स में नंबर 1 का ताज पा लिया। एक ऐसा खिलाड़ी जो आने वाले वक्त में cricket इतिहास का सबसे महान कप्तान कहलाने वाला था। नाम था महेंद्र सिंह धोनी। 2008 के ऑक्शन में वो मंजर देखने को मिला जो आज तक दोहराया नहीं गया। ipl की सभी टीम महेंद्र सिंह धोनी पर बोली लगाए जा रही थी। एक हाथ झुकता तो दूसरा हाथ उठ जाता। जब सभी टीमों ने हार मान ली तो बची बस दो टीमें, मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स। इन दोनों में कांटे की टक्कर शुरू हो गई, पैसों की बौछार लगने लग गई। आखिर में हुआ वही जो किस्मत को मंजूर था, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग्स को उनके थला से मिलना जरूर था। 2008 से शुरू हुई थला धोनी और चेन्नई सुपर किंग्स की कहानी अब खत्म हो गई है। महेंद्र सिंह धोनी अब चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान नहीं हैं। चेन्नई सुपर किंग्स के नए कप्तान अब Ruturaj Gaikwad हैं। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स ने 5 बार ipl का खिताब जीता। 2010, 2011, 2018, 2021 और 2023 में ipl के ताज पर राज किया। महेंद्र सिंह धोनी ने 2008 से 2023 तक 226 मैच में चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी करते हुए 133 मैच जीते और 91 मैच हारे। वहीं 2 मैच बेनतीजा रहे। महेंद्र सिंह धोनी का जीत प्रतिशत 58.84 का रहा। कैप्टन कूल की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स ने 14 में से 12 सीजन में प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई किया, 10 फाइनल खेले और 5 बार ipl का खिताब अपने नाम किया। ये तो सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी ही कर सकते हैं। ये होती है ट्रॉफी की झड़ियां। यहाँ कई टीम अभी भी ipl ट्रॉफी का सालों से इंतजार कर रही हैं और ये the man, the myth, the legend Mahendra Singh Dhoni अकेले अपनी कप्तानी में 5 ipl ट्रॉफी जीत चुके हैं। सैल्यूट है यार महेंद्र सिंह धोनी को। सिर्फ ट्रॉफी की झड़ियां ही नहीं, ipl में बतौर कप्तान और खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी के नाम रिकॉर्ड्स की फुलझड़ियां भी हैं। महेंद्र सिंह धोनी ने ipl के इतिहास में 4 ऐसे रिकॉर्ड बनाए हैं जो शायद कभी न टूटे। नंबर 1, बतौर कप्तान सबसे ज्यादा मैच। महेंद्र सिंह धोनी 2008 से चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। बीच में जब चेन्नई सुपर किंग्स को बैन किया गया था तब माही पुणे वॉरियर्स का हिस्सा थे, जहां उन्होंने बतौर खिलाड़ी भी खेला था। महेंद्र सिंह धोनी ने अब तक ipl में 226 मुकाबलों में कप्तानी की है। यह ipl इतिहास के सबसे बड़े रिकॉर्ड्स में से एक है। ये रिकॉर्ड शायद कभी ना टूटे। नंबर 2, बतौर कप्तान सबसे ज्यादा मैच जीतना। ipl इतिहास में महेंद्र सिंह धोनी के नाम बतौर कप्तान सबसे ज्यादा मुकाबले जीतने का रिकॉर्ड भी है। माही की कप्तानी में उनकी टीम ने 133 मुकाबले जीते हैं। नंबर 3, सबसे ज्यादा फाइनल मैच खेलने वाले खिलाड़ी। चेन्नई सुपर किंग्स को 5 बार ipl ट्रॉफी जिताने वाले महेंद्र सिंह धोनी ने ipl इतिहास में कुल 11 फाइनल खेले हैं। इस दौरान उनकी टीम ने 5 बार खिताबी जीत भी हासिल की है। नंबर 4, ipl में सबसे ज्यादा स्टंपिंग का रिकॉर्ड। बिजली से भी तेज रफ्तार से स्टंपिंग करने वाले महेंद्र सिंह धोनी के नाम ipl इतिहास में सबसे अधिक स्टंपिंग करने का रिकॉर्ड दर्ज है। महेंद्र सिंह धोनी ने अब तक अपने करियर में 62 स्टंपिंग करी है, 81 डिसमिसल किए हैं और 19 कैच लिए हैं। इस रेस में माही से आगे निकलना किसी भी विकेटकीपर के लिए आसान नहीं होने वाला है। ipl में इसके अलावा महेंद्र सिंह धोनी ने बल्ले से भी इतिहास रचे हैं, कई गजब की पारियां खेली हैं। ipl में अगर महेंद्र सिंह धोनी के प्रदर्शन की अगर बात करें तो महेंद्र सिंह धोनी ने 250 मैच की 217 पारियों में 5082 रन जड़े हैं। इस दौरान उन्होंने 24 अर्धशतक भी लगाए हैं। ipl में महेंद्र सिंह धोनी का सर्वाधिक स्कोर 84 रन है। अब भले ही महेंद्र सिंह धोनी ने चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी छोड़ दी हो, लेकिन हमारे लिए वो हमेशा कैप्टन रहेंगे, थला रहेंगे। ठीक उसी तरह जैसे टीम इंडिया में आज भी हमारे लिए कप्तान मतलब महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी छोड़ने के इस फैसले पर आप क्या कहना चाहेंगे? आप महेंद्र सिंह धोनी के लिए क्या कहना चाहेंगे? और आप महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी को 10 में से कितने अंक देंगे? आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें Cricinformer।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।